हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आपके और हमारे अपने चैनल में। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को वीडियोस पसंद आती होंगी। पसंद आती हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। ओके दोस्तों, तो इन केस अगर वीडियो पसंद आती है तो hit the like button and comment करके बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। ओके दोस्तों, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो। इन केस अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आपको पता चल जाए करे, आपको नोटिफिकेशन मिल जाए करे हमारी अपकमिंग वीडियो की, और हमें मोटिवेशन मिलती रहा करे वीडियो बनाने के लिए। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी settings बताएंगे जो माइट भी आपको पता ना हो। ओके दोस्तों, तो कुछ ऐसी सेटिंग है, इसके लिए आपको वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि एक वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। तो चलो दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ओके दोस्तों, दोस्तों आपको इन केस किसी को कॉल करना होता है, जैसे कोई आपका फ्रेंड है, तो आप क्या करते हैं, आपके पास एक ऑप्शन होता है, आप जाते हैं डायलर में। डायलर में जाने के बाद आप उसका नाम सर्च करते हैं, जैसे कि यहाँ पे जाके आप सर्च करते हैं। ओके दोस्तों, कोई भी नाम अगर आपको सर्च करते हैं, जैसे कि कोई भी सर्च कर लेते हैं इस तरीके से, मेरे मो-, अ, मोबाइल में मैंने एक नंबर इस तरीके से सेव कर रखा है। ओके दोस्तों, इन केस अगर मैं कहूँ तरीका ये सही है, तरीका ये गलत नहीं है, लेकिन मैं बोलूँ कि इससे भी फास्ट एक तरीका है जो आपको पता चले तो बहुत ईजी रहेगा आपके लिए चीज़ें सर्च करने के लिए। ओके दोस्तों, चलिए मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। इसके लिए भी आपको डायलर पे ही आना होगा। ओके दोस्तों, दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आपका नंबर आ चुके हैं जिनसे आप नंबर डायल करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। आपको एक चीज़ पता है, पहले हम कीपैड यूज़ करते थे, उसमें भी ऐसे ही नंबर के नीचे अल्फ़ाबेटिक नंबर्स होते थे, जैसे कि टू के नीचे ए बी सी है, थ्री के नीचे डी ई एफ है। तो दोस्तों अब तो इनका कुछ यूज़ होता नहीं है, फिर भी ये नंबर क्यों दिए हुए हैं, क्या आप जानते हैं? मैं बताता हूँ। इनका यूज़ दोस्तों अभी भी होता है, लेकिन लोग करते नहीं हैं। मैं बताता हूँ कैसे। दोस्तों मैंने अभी आपको बताया, एक था मेरे मोबाइल में नंबर सेव जिसका नाम है अर्जेंट सेल के नाम से। ओके दोस्तों, अब दोस्तों देख सकते हैं आप, अर्जेंट सेल मुझे से, अ, सर्च करना है, तो मैं किस तरीके से करूँगा, किस तरीके से मैं कर सकता हूँ। अर्जेंट सेल यानी U R G E N T, ये मुझे सर्च करना है। तो मैं दोस्तों ऊपर सर्च पे ना जाके अर्जेंट यानी कि यू किस नंबर पे आया, एट पे आया, तो मैं एट को एक बार टैप करूँगा। ओके दोस्तों, आर, आर आया है दोस्तों, आर कौन से पे है, सेवन पे, तो फिर मैं आर पे करूँगा। देन अर्जेंट में क्या आता है, जी, जी पे मैं जैसे ही क्लिक करूँगा, जी का नंबर है फोर फोर। ऊपर देख रहे हैं दोस्तों नंबर चेंज हो रहे हैं।
देन आएगा ई, ई के लिए तीन नंबर। अब देख रहे हैं दोस्तों, मैंने नंबर डायल किया एट सेवन फोर थ्री और अर्जेंट सेल का इस नंबर से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी वो मुझे सर्च करके दिखा रहा है। ये चीज़ कभी आपने सोची थी? उम्मीद है आपने नहीं सोची होगी। इनकेस आपने सोची है then you are smart. Okay दोस्तों, तो अगर गूगल को आप यूज़ करते हैं, अगर आप ये सारी चीज़ों को Android फ़ोन को यूज़ करते हैं, Android ऑलरेडी बहुत स्मार्ट है, तो उसे यूज़ करने वाला बंदा भी स्मार्ट ही होगा। तो दोस्तों ऐसी टेक्निक्स को आप यूज़ करके और स्मार्ट बन सकते हैं और किसी को भी शो कर सकते हैं कि how much smart you are. Okay दोस्तों, तो ये चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, हमारी एक सेटिंग होती है ख़त्म। अब हम आते हैं अपनी दूसरी settings पर। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों, दोस्तों इस सेटिंग के लिए हमें क्या करना होगा, इस सेटिंग के लिए हमें खोलना होगा अपना प्रिय व्हाट्सएप। ओके दोस्तों, जो हम दिन में पाँच सौ बार खोलते हैं कम से कम। ओके दोस्तों, चलिए व्हाट्सएप खोलते हैं। दोस्तों व्हाट्सएप में एक फ़ीचर होता है जिसे बोलते हैं स्टेटस। ओहो, स्टेटस की लाइन लगा देते हैं लोग। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों, लेकिन दोस्तों चलिए मैं आपको एक बार कोई स्टेटस खोल के दिखा देता हूँ। जैसे मेरे एक मित्र ने ये फ़ोटो लगा रखा है। अब दोस्तों ये फ़ोटो देख रहे हैं, ऊपर टाइम जा रहा है और टाइम के साथ ये स्टेटस ख़त्म हो जाएगा, जैसे कि ये हो गया। अब इन केस आपको ये चीज़ रोकनी होती है तो आप क्या करते हैं, उस पर टैप करके रखते हैं, जैसे मैंने कर रखा है। लेकिन दोस्तों व्हाट इफ़ मैं बोलूं कि आपको बिना टैप करे ये स्टेटस रोक सकते हैं, तो कैसे रोकेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों मैं एक स्टेटस खोल लेता हूँ, यही, चलिए दूसरा स्टेटस खोलता हूँ। ये मेरे एक और फ्रेंड है जिन्होंने ये स्टेटस लगा रखा है, अभी मैंने टैप कर रखा है इसलिए ये रुका हुआ है। अब दोस्तों मैं अपनी थ्री, थ्री फिंगर्स यूज़ करूँगा और उससे एक बार धीरे से एक साथ थ्री फिंगर्स को टैप करूँगा। देखिए दोस्तों, मैंने थ्री फिंगर से टैप किया और मैंने अपना हाथ हटा लिया। एक बार आप यूज़ करके देखिए ये काम करता है कि नहीं। डेफिनेटली काम करेगा, अच्छा लगेगा आपको ये। ओके दोस्तों, ये थी हमारी ट्रिक नंबर सेकंड, जो कि जनरली लोग यूज़ नहीं करते, यूज़ कर सकते हैं आप। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल है। एक और सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों आप स्क्रीनशॉट लेते हैं तो क्या यूज़ करते हैं? स्क्रीनशॉट आप लेते हैं तो आप एक चीज़ यूज़ करते हैं, आप की यूज़ करते हैं। दोस्तों Android फ़ोन दिया गया है तो की यूज़ करने की ज़रूरत क्या है? तो आप बोलेंगे फिर हम स्क्रीनशॉट कैसे लेंगे? हो सकता है माइट भी कुछ लोगों को ये पता ना हो, कुछ लोगों को ये पता हो। आप अपनी फिंगर से, तीन फिंगर से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। कैसे ले सकते हैं दोस्तों? बहुत इजी है। अब हो सकता है माइट भी आपको फिजिकली पता ना चल पाए, आपको थ्री फिंगर लेनी है और ऊपर से स्लाइड करते हुए नीचे लेके आना है।
जैसे ही स्लाइड करते हुए नीचे लेके आएंगे ये स्क्रीनशॉट आपका ऐसे खिंच जाएगा। थ्री फिंगर्स लीजिए, ऊपर मोबाइल के ऊपर स्क्रीन की तरफ रखिए और एकदम से नीचे उनको ड्रैग कीजिए और ये स्क्रीनशॉट खिंच जाएगा। try करके देखिए। ये थी हमारी सेटिंग नंबर तीन। चलिए दोस्तों एक और सेटिंग बताते हैं। ये सेटिंग फिर व्हाट्सएप से जुड़ी हुई है। अब दोस्तों अब आपके पास कोई फ्रेंड आता है, आप व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाते हैं, बहुत ही अद्भुत होते हैं, बहुत ही क्या बोलूँ कि बहुत ही गजब होते हैं। ओके दोस्तों, इन केस आपका फ्रेंड बोलता है भाई मुझे भी ये स्टेटस दे दे, मुझे भी ये लगाना है, आप उसे मना नहीं कर पाते हैं। अब आप क्या करते हैं, आप सर्च करने लग जाते हैं अपनी गैलरी पे। तो मेरे दोस्तों इसके अलावा भी बहुत ऑप्शन है आपके पास। क्या ऑप्शन है वो मैं बताऊंगा आपको। ओके दोस्तों, दोस्तों गैलरी पे जाके सर्च मत कीजिए, ये तरीका हो गया पुराना। व्हाट्सएप पे बहुत सारी चीज़ें अपडेट होती रहती हैं, तो ये चीज़ अब मुझे इतना श्योर नहीं हूँ, I guess ये चीज़ पहले नहीं थी, ये चीज़ अब आ चुकी है। आप व्हाट्सएप पे जो स्टेटस आपने लगाया हुआ है वो आप शेयर कर सकते हैं बिना गैलरी में जाए। यहाँ थ्री डॉट, चलिए मैं अपना स्टेटस खोल लेता हूँ। ये मेरा स्टेटस है जो बुरी थूत का एक लड़का है, जो कि मैं खुद हूँ। ओके दोस्तों, अब दोस्तों इसे शेयर करना है मुझे, तो कैसे कर सकता हूँ? यहाँ पे थ्री डॉट पे जा रहे हैं दोस्तों, चलिए चले जाते हैं। एक और बार थ्री डॉट पे जाएंगे आप। थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आपको forward, share, share to Facebook and delete. Delete करना चाहें डिलीट कर सकते हैं, फॉरवर्ड करना चाहें आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। ये आप वीडियो के साथ भी कर सकते हैं, फ़ोटो के साथ भी कर सकते हैं। लेकिन इस चीज़ में आपको एक लॉस, लॉस कुछ नहीं बोलेंगे, बस ये आइकन जैसा कि आपको आपने देखा होगा ये फॉरवर्ड टू बोल रहा है, तो फॉरवर्ड टू के लिए फॉरवर्ड का जो ऊपर एक आइकन आता है सड़ा सा, वो ज़रूर आएगा, तो उसे नेगलेक्ट कीजिएगा। ओके दोस्तों, तो दोस्तों इसे आप इस तरीके से शेयर कर सकते हैं। चलिए मैं इस वाले ग्रुप में कर देता हूँ। देखिए दोस्तों हो गया। अरे बाप रे, फॉरवर्ड वाला आइकन नहीं आया, बहुत अच्छी बात है नहीं आया तो, लेकिन किसी किसी केस में ये आएगा। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल सेटिंग है, मैंने आपको बता दी है, यूज़ कीजिएगा, मज़ा आएगा। ओके दोस्तों, दोस्तों पैसे वसूल सेटिंग थी ये। चलो एक और सेटिंग बता ही देते हैं आज। ओके दोस्तों, जिसे बोलेंगे सेटिंग नंबर पाँच। दोस्तों आप गूगल क्रोम यूज़ करते हैं। गूगल क्रोम एक ऐसी चीज़ है जो आपका इतना नेट खाता है, इतना नेट खाता है कि आपको पता नहीं चलता है कि कितना नेट खाता है, बहुत ज़्यादा खाता है। अब दोस्तों what if मैं बोलूँ, कुछ लोग आपको सजेशन करते हैं, मेरे जैसे लोग ही सजेशन करते हैं कि आप ये ऐप यूज़ कर लीजिए, वो ऐप यूज़ कर लीजिए। हालांकि <laughs> मैं किसी गलत मकसद से नहीं बताता, लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊंगा किसी ऐप को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर इनकेस यूज़ करना चाहें कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अगर मैं बोलूँ कि बिना ऐप यूज़ करे ही आप कम नेट फूक कर गूगल क्रोम यूज़ कर सकते हैं, सोचा है ऐसा कभी? नहीं सोचा, आज सोच लो। चलिए मैं बताता हूँ इसके लिए आपको क्या करना होगा। आपको जाना होगा गूगल क्रोम पे। क्रोम खोल लीजिए। अरे बाप रे, ये तो वर्ल्डोमीटर आ गया भाई।
ये कोविड विजुअलाइज़र है और जो ज़्यादातर मैं यूज़ करता हूँ कोविड नाइन्टीन के केस देखने के लिए। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों अब मैं सेटिंग बताता हूँ। दोस्तों इसके लिए आपको थ्री डॉट पे जाना होगा, सेटिंग पे जाना होगा, देन आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जिसे बोलेंगे, बहुत प्यारा सा ऑप्शन है जिसे बोलेंगे लाइट मोड। ओ बाप रे, इनकेस अगर आप इसे यूज़ करेंगे दोस्तों, आप इसे ऑन कर लीजिए, मेरा ऑन है, आप भी कर लो। तो दोस्तों क्या है ये? दोस्तों गूगल के डेवलपर्स ने बताया है in case if you are using this mode, light mode of Chrome browser, then it is a chances to, यानी कि कहने का मतलब ये है there is most of the chances आपका जो डेटा है वो सिक्सटी परसेंट कम फूकेगा। समझे दोस्तों, सिक्सटी परसेंट चांसेस हैं आपके कि आपका जो डेटा है वो कम फूकेगा। कूल है ना, तो यूज़ कीजिए ना यार, टेंशन क्यों लेते हो। तो दोस्तों मज़ा आया, बहुत कुछ बता दिया मैंने, आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा डेटा फूकता है, क्रोम को हटा के लाइट मोड यूज़ कीजिए, इसी का मतलब हटा तो सकते नहीं है, देन आपका डेटा जो है वो कम फूकेगा, इस बात की श्योरिटी मैं दे सकता हूँ। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing tips, tricks, ऐप्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।